हेलो एभर यण है आप हम इस वीडियो में मैं आपको बताओंगा जो PGT का एकजाम निकला है उसको stop by stop क्यासे भन आ तो यवांख्टी से चैनल को सुआई बीडियो को आयए ओर पाकी दूस्तों के साथ भी शेर करकें तो चलिए शूर्व करते हैं वीडियो को तो सबसे पहले अपने गूगल पर जाना है और गूगल पर अजब पी ऐसी टाइप करने है इसके बाद आपने ऐसी देही हिमाच्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमिशन की ओफिशिल वेबसाइट पर पहुंचने के बाद आपने अप्लाई ओनलाइन के ऊपर जाना है और वन कंडिडेट है तो आप नियू रिजिस्टेशन पर क्लिक करोगी अगर पर आने है तो आप यहाँ पर लोगिन करोगे तो अब इमें सबसे पहले आपको बताऊंगा कि आप अगर आप नियू रिजिस्टेशन कर रहे हो तो आपको कैसे इसको अपलाई करना है तो उसके आपको यहाँ पर email इंटर करने होगी उसके बाद आपको email नमर डालना होगा उसके बाद security question आएगा उसको लिखना होगा और और अपने मन से कोई answer लिखना होग多 जो आपको याद रहेगा उसके बाद पासपर सेट कर दे पासपर को confirm कर दे और फिर last में जो security की है उसको enter करके इम agree पिक्ली करके registration कर री इसे आपकी new registration होगे उसके पर आपको अपनी personal information डालनी होगी जिसमें सब से पहले यहां पर applicant का नाम हो गया आपको अपनी ये नाम लिखना है यहां पर ठीक है उसके बाद date of birth लिखनी है फिर अपना gender लिखना है फिर father's name लिखना है उसके बाद mother's name लिखना है ठीक है उसके बाद आप select from the list of your belonging ठीक है तो आप कहां से बिलोंग करती हो डोमसाल ओप हिमाचल हो बनोफाइड ओप हिमाचल हो आपने जो टैंथ हो फ्लस टू किये वो कहां से पास किया है हिमाचल से पास किये तो यहां पर आपने टिक कर देने ठीक है फिर status to which you belonging किया है अगर आपके कोई category है वह इंटर कर देनी है सब category है वह इंटर कर देनी है उसके बाद आपने लिख देनी है ठीक है किस religion से आप बिलोंग करते हो कि आप किसी मानेटी से बिलोंग करते हो उसके बाद नेक्स आ जाएगा employment office में आपका registration है यह नहीं अगर है तो उसके पड़ेगी उसमें आपको अपने mobile लिखना पड़ेगा अपका एक alternative email लिखनी पड़ेगी उसके बाद जो आपका corresponding address होगा वो लिखना पड़ेगा address में पूरा detail भर देना ठीक है pin code आगिया state आगिया district आगी फिर उसके बाद permanent address आगिया जिसमें आपको अच्छे से बढ़न detail भर देना अगर permanent or corresponding same है तो आपको same as अब पर click करके next कर देना है उसके बाद education qualification का पेच खुल के आजाएगा जिसमें आपको 10th से लेकर अपनी bear तक जितनी वे आपने education किया है उसको पूर detail को अपने भर देना ठीक है उसमें आपकी specialization qualification आजाएगी फिर board or university आजाएगा किस sports आपने अपनी जो भी qualification है वो की है फिर इस institute का नाम आ जाएगा फिर वो subject के नाम आ जाएगी उसके अंदर फिर result का status आ जाएगा यह रा जाएगा marks आ जाएगी ठीक है उसके पाद अगर certificate number भी आ जाएगा इसके अंदर हर एक education जो भी आपने किया उसका सब कुछ आपने ब है net set का तो वो भी आप यहां पर भर सकते हैं अगर नहीं किया तो वो compulsory नहीं है ठीक है उसके बाद आपको यहां पर photo अपना अप्लोड करना होगा photo को जो डिमेंशनर को 3.5 cm to 4.5 cm होना चाहिए photo के साथ मैं फिरे अपने signature भी यहां पर upload कर देने हैं और next यह उपर click कर देने ठीक है उसके बाद next है work experience work experience अगर आपके पास है तो आपने yes के उपर click करने करने है तो no के उपर click करने उसके पाद आप यहां document का option आजाता है document अप्लोड करने आपने अपनी category का document हो गया bonafide का domicile का document हो गया उसके पाद जितनी भी qualification है अपने qualification भरी है उनके document अप्लोड करने को आजाएंगे टैंस से लेकर जो भी यह जितनी भी document से आपको यहां पर upload करने हो ठीक है बाड़े बार करके upload कर देने उसको यह से upload करने के बाद आप एक नए page पर पहुंच जाओगे जहां पर आप direct apply करने का option आ जाएगा तो आप यहां से फिर home page पर आजाओगे और home page पर यहां पर आप देख सकते हो जो भी आपने qualification भरी है और जिस post के लिए आप eligible है वो आपको यहां पर आ जाएगी यह बात होगे new user की जो old user है यहां पर अगर apply करने का option नहीं आ रहा है तो उनको क्या करना है सबसे पहले upload profile पे जाना update profile पे जाने के बाद जो आपका document section है document section पे आपने be add का जो अपनी course किया है उसके जो document है वो fill क करने document upload करना है तो सबसे फ़ले आपने graduation select करना है add new qualification के अंतर उसके बाद जो qualification है be add आजाएगा ठीक है be add आपने यह पर भर देना be add education आजाएगा फिर qualitative फिर qualification specialization आजाएगी अगर नहीं आ रहा है तो उसको छोड़ देना उसके बाद बोर्ड इन्वस्टी आजाएगा फिर बोर्ड इन्वस्टी बाद इंस्ट्यूशन का नाम आए जिसे इसे आपने बीड की है उसके बाद उसके बाद उसके सुब्जेक नोन मेडिकल मेडिकल जो भी स्ट्रीम है टीचिंग फार्ट सोगेब सोचल साइंस होगे जो भी है आपके बास वह अपने इंटर कर दोएं फिर चो लो और यहां पर आपका यहां प्लाई करने को उप्शन आ जाएगा और फिर जो ओल्ड यूजर है वो वी अपलाई कर सके क्रेंगे ठीक है तो अप्लाइफ करेंगे तो अप्लाइफ करने के बाद एक नए पेज़ भीढ पहुंच जाएंगे जिसमे आपने सब वह देह सकते हैं आप रही हम डेपार्टमेंट की नाम आ जाएगा शेक्षेइर नाम आ जाएगा फिर तीन सेंटर में को शो हो और है उसके बाद आप नीचे आप पासनल इंफोमेशन चेक कर सकते हो उसके बाद अपना जो कॉंटेक्ट इंफोमेशन है वो चेक कर सकते हो उसके बाद नीचे जाने के बाद आप देख सकते हो कि अपना आप अजूकेशन कौलिफिकेशन चेक कर सक पर मेरा MST का Uploaded नहीं है तो मैं भी MST का Uploaded कर देता हूँ तो MST का Uploaded करने के लिए यहाँ पर क्लिक करूँगा और उसके बाद एक नए पेज पर जाओंगा यह फिर हमें वहीं पराणी पेज पर ले गया है जहां पर हमने अपने सारे अपलोड की है तो यहां से मैं भी MST का और अपना B8 का जो डोकुमेंट मैं अपलोड ने किया उसको अपलोड कर दूँगा तो मैं यहां पर MST के लिए यहां अपलोड पर क्लिक करूँगा और यहां पर एक नया सेलेक्ट डोकुमेंट का उप्चन आजाएगा और मैं चूज फाइल करूँगा चूज फाइल करने के बाद यहां पर MST आउसके बाद भी हम request का जो मेरा डोपरमेंट पढ़ा हुआ है पेंडिंग उसको प्लोड कर दूगा यहां पॉडड पर क्लिक करूँगा और यहां से इस इसकर भी अपफमें के कोष्िक करूँगा तो चलिए ब्याट का भी अप्लोड हो गया है अभी मैं नीचे जाऊंगा और देखोंगा कि और तो नहीं बचा ठीक है सारे हो गया है तो हम बाप पर आएंगे एक बार और फिर से हम जाएंगे और फिर से लेते हैं तो धनुशला पहला मैंने बार रहा है अपर अपर एड करना होगा जो की अप्लोड सेटिफिकेट और टैंथ एंड ट्वल्थ इन सिंगल पीडियाफ या फिर हिमाचल बोन पार तो मैंने जो एब और टैंथ और प्लस टू दोनों को एक पी प्लोड कर दियो थोड़ा से टाइम लेगा उसके बाद हैं यह पर क्लिक करूंगा और उसके बाद एक थोड़ा से टाइम लेगा उसके बाद एक नया पेज को जाएगा जिस पर आप देख सकते जो प्रिव्यू डॉकुमेंट से तो इसमें जितने भी अपने पोस आ रहा जाएंगे और आपको आप इनको देख सकते हो और देखने के बाद आप यहां नीचे क्लिक करोगे और उसके बाद करने के बाद प्रोसेस्टू नेक्स्ट करतोगे जैसे प्रोसेस्टू नेक्स्ट करतोगे तो सम्मिट अप्लिकेशन का उप्शन आ जाएगा को अपर क्लिक करोगे उसके की करनेके बाद आतीयों के उपर अपने डेट कर देना है तो हैस करने के बाद एक नए फीज चुन जाएगा जिसमें आपको फीज पेमिट जो भी है आपकी उसको पेकरने के लिए अब है संब्मीट पर क्लिक करोगे और यह चोड़ना पर यहीं बैंक कर के जो बैंक है जिस भी बैंक से यार यूपियाई से या किसी भी तरीके से आप पेमिंट करना चाहते हूँ उसको स्लेक्ट करके यहां पर इंटर कर दोगो और यह capture इंटर कर दोगी तो मैंने यूपियाई स्लेक्ट किया जिसमें हम qr और यूपियाई भी कर सकते हो तो अभी हमने यह capture फिल किया और make payment के उपर क्लिक कर देंगे ठीक है जैसी make payment के उपर क्लिक करोगी और यूशूर का option आ तो अभी मैं qr से करूंगा तो qr करने के लिए भी जनरेट qr कर दूँगा जनरेट qr करने के बाद यहां पर हम qr दिखा देगा तो जनरेट qr को मैं स्कैन करके इसकी payment कर दूँगा तो जैसे payment हो जाएगी तो एक आपको तो दोवारा से login करना पड़ेगा और दोवारा से login क करने के बाद आप देख सकते हो कि जो मैंने पोस्ट भरी है अभी यहां से आप यहां देख सकते हो यह जो है लास्ट फरस्ट वाला भी सकतूबर वाला यहां से आप देख सकते हो mathematics वाला तो view application की उपर आप क्लिक करोगे तो यहां पर अपना पूर डिटेल आ जाएगी जो यह पर को बनने में तो आपको कोमेंट करके मुझे जुरूर पूछ सकते हो ठीक है तो आज के लिए इतना ही चैनल को जूर सस्क्राइब कर ले और अपने दोस्तों के साथ भी शेर कर दे थैंक यू